दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आप आईटीआई, आईनेट और नेक्टॉन इन तीन कंपनी का रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे jan seva kendra लेने के लिए, उसके बारे में बात करने वाला हूं। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा दोस्तों। मेरा नाम अनुपम, आप देख रहे हैं YouTube channel extra tech world. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको एक लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पे आ जाएंगे C S C three point O पे। और आने के बाद में आपको अपने डिस्ट्रिक्ट मिल जाते हैं, उनके सामने जो भी service प्रोवाइडर हैं वो मिल जाते हैं। तो आपके डिस्ट्रिक्ट के सामने जो भी service प्रोवाइडर है सभी के वीडियो मैंने बनाए हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यदि आपके डिस्ट्रिक्ट के आगे ये तीन कंपनियां आती हैं, नीचे आता हूं मैं, यहाँ पे दस, ग्यारह और बारह नंबर पे I T I limited, I net secure lab, Nekton India private limited, तो आप किस तरीके से नया जन सेवा केंद्र लेंगे इस बारे में हम बात करेंगे। तो इनके सामने दिए गए लिंक पे आपको क्लिक कर देना है, जिस भी कंपनी से आप लें, जो भी कंपनी आपके डिस्ट्रिक्ट के सामने है। तो यहाँ पे ITI Limited और आईनेट दोनों का रजिस्ट्रेशन सेम है, तो एक ही साथ बात कर लेते हैं। वेबसाइट भी देखेंगे आप ओपन होने के बाद में बिल्कुल सेम है, बस नाम अलग-अलग हैं और अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में जो है ये लोग service प्रोवाइड कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये साइट ओपन हो चुकी है, यहाँ पे आईटीआई की, और यहाँ पे आप देख सकते हैं आईनेट की भी सेम वेबसाइट है बिल्कुल। तो इन दोनों की वेबसाइट बिल्कुल सेम है। किस तरीके से आपको रजिस्ट्रेशन करना है, एक का मैं रजिस्ट्रेशन बता देता हूँ और उसी तरीके से आप दूसरी कंपनी का भी रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो ऊपर वी एल ई रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक कर देना है, जो भी कंपनी आपके डिस्ट्रिक्ट के सामने है उस कंपनी के वेबसाइट पे जाके। अब यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो ओपन हो रहा है दोनों का सेम है, तो एक कंपनी का मैं बता देता हूँ, बाकी सारी चीज़ें सेम ही हैं। अब यहाँ पे आपको न्यू वी एल ई या ओल्ड वी एल ई, तो न्यू वी एल ई पे क्लिक कर देना है क्योंकि आप नया रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं। ये देखिए डिस्ट्रिक्ट चित्रकूट में जो है ये, ये आईटीआई का portal वर्क करता है और सुल्तानपुर में जो है वो आईनेट का काम करता है। तो इन दोनों डिस्ट्रिक्ट में आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। लोकेशन का टाइप, अगर आप गांव से बिलोंग करते हैं तो रूरल पे क्लिक करेंगे और आप शहर से बिलोंग करते हैं तो आप यहाँ पे अर्बन पे क्लिक करेंगे। फिर आप अपना ब्लॉक, ग्राम पंचायत और गांव का नाम, ये सारी डिटेल्स जो है वो फिल करेंगे। फिर आपका नाम क्या है वो यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। डेट ऑफ बर्थ क्या है आपकी वो यहाँ पे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे कैलेंडर आएगा, इससे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है। फिर आपके पिता का क्या नाम है वो यहाँ पे डालिए और ये सारी डिटेल्स आप अपने आईडी के अनुसार ही डालिएगा। फिर आपकी माता का क्या नाम है वो यहाँ पे डालिए। फिर आपका जेंडर क्या है, फिर आपका मैरिटल स्टेटस सिंगल है या फिर मैरिड है वो जो भी है वो आप यहाँ पे डालिए। फिर आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, आप कितना पढ़े लिखे हैं वो आपको यहाँ पे दिखाना है। फिर उसके बाद में आपका एड्रेस कंप्लीट यहाँ पे आपको डाल देना है, पिन कोड आपको यहाँ पे डाल देना है। नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पे proof of ID, Aadhaar number, PAN number जो भी है आपके पास वो आप यहाँ पे डालिए। जैसे कि मैं यहाँ पे आधार नंबर पे क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ से आईडी नंबर पूछता है, तो आईडी नंबर में मुझे, मैंने उधर आधार सेलेक्ट किया है तो इधर मुझे आधार नंबर डालना पड़ेगा। फिर आपकी ईमेल आईडी क्या है वो यहाँ पे आपको डाल देनी है। फिर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है।
सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है और आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा, आपको ओटीपी यहाँ पे डाल देना है। तो उसके बाद में रजिस्टर पे आप क्लिक कर दीजिएगा। रजिस्टर पे जैसे आप क्लिक करते हैं आपका रजिस्ट्रेशन जो है हो जाता है। बिल्कुल सेम ये आईनेट का भी है, सेम रजिस्ट्रेशन फॉर्म, आपको वहाँ पे भी जो है वो सेम तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है अगर आप उस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं तो। ओके, तो इस तरीके से आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है और रजिस्ट्रेशन होने के बाद में आपको अपने District Manager से कांटेक्ट करना है। यहाँ पे व्हाट्सअप सपोर्ट भी आपको मिल जाता है, तो आप व्हाट्सएप पे क्लिक करके जो है बात कर सकते हैं। साथ ही साथ आप वेबसाइट पे वापस जाइएगा ई डिस्ट्रिक्ट की, तो यहाँ पे district wise DSP contact list आपको मिल जाती है, जिस पे आप क्लिक करेंगे तो आपका District Manager का कॉन्टैक्ट नंबर आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं चित्रकूट को सेलेक्ट करता हूँ, तो यहाँ पे ओके, तो ये देखिए चित्रकूट में देखिए ITI Limited है, शिवा कुमार रेड्डी, तो इनका कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, तो आप इनसे बात कर सकते हैं यदि आपके डिस्ट्रिक्ट में ये हैं तब। तो बात करके जो भी रजिस्ट्रेशन फ़ीस है उसके बारे में बात कर सकते हैं और भी चीज़ें जो भी आपके सवाल हैं उनके बारे में आप बात कर सकते हैं। इसी तरीके से आईनेट जो थी उसके बारे में मैं यहाँ पे आपको फाइंड करके दिखाता हूँ। यहाँ पे ये सुल्तानपुर में थी, ओके, हाँ सुल्तानपुर में देख सकते आईनेट है, यहाँ पे भी शिवा कुमार जी हैं और मृणल त्रिपाठी। तो आप इनके कॉन्टैक्ट डिटेल पे संपर्क करें और इनसे रजिस्ट्रेशन डिटेल्स और ये सारी डिटेल्स आप जो है वो पूछ सकते हैं और आप नया जन सेवा केंद्र खुद से ही ले सकते हैं। अब बात करते हैं तीसरी कंपनी की, तो हम वापस जाते हैं यहाँ पे C S C three point O पे नेक्टॉन की। इन दोनों की बात एक साथ मैंने इसलिए की क्योंकि रजिस्ट्रेशन सेम था। यदि आपके डिस्ट्रिक्ट के सामने नेक्टॉन है तो यहाँ पे आ जाइए, nekton India private limited है, तो आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है तो इस पर आप क्लिक कर दीजिए। एक छोटा सा फॉर्म है, नाम, पिता का नाम, mobile number, email ID, address, block, district, gram panchayat, pin code, बस ये सारी डिटेल भरिए और सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। इस तरीके से आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। और इनके भी कॉन्टैक्ट के लिए आपको C S C three point O पे जाना है और District Manager की कॉन्टैक्ट लिस्ट निकाल लेनी है। तो जहाँ पे भी नेक्टॉन वर्क कर रही होगी उनका District Manager का डिटेल वहाँ पे होगा, आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, नेक्टॉन ये भदोही में वर्क कर रही है। तो यहाँ पे आप देखिए, हम चलते हैं यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज डीएसपी लिस्ट, तो इस पर क्लिक कर लेते हैं तो हमको District Manager का कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा। फाइंड करते हैं नेक्टॉन, तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरठ में भी नेक्टॉन है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मिस्टर हरिओम, इनका कॉन्टैक्ट नंबर है, तो आप इनसे बात कर सकते हैं और इनसे संपर्क करके आप रजिस्ट्रेशन फ़ीस या फिर जो भी आपके सवाल हैं उनका जवाब ले पाएंगे। तो इन तीन कंपनियों का रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं अलग-अलग मैंने आपको समझा दिया। I hope आपको समझ आया होगा। यदि आपके डिस्ट्रिक्ट के सामने कोई और कंपनी है, इन तीनों को छोड़कर और भी सारी कंपनियां हैं वहाँ पे, जैसे कि आपका व्यामटेक हो गया, सहज हो गया, बी एल एस हो गया, CSC हो गया, C S C wifi Chaupal, India power corporation limited, सभी का अलग-अलग वीडियो मैंने बनाए हैं जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।
तो यदि आपके डिस्ट्रिक्ट के सामने वो कंपनी है तो आप वहाँ का भी वीडियो देख सकते हैं और किस तरीके से रजिस्ट्रेशन करना है वो वहाँ से आप खुद से कर पाएंगे। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा, जिससे कि न्यू वीडियोस नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहें। कोई भी सवाल या सुझाव है तो मैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि न्यू वीडियोस नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहें। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।